दोस्तों, Bitcoin Legend में केवाईसी की एक और नई अपडेट आ चुकी है। पेमेंट के रिलेटेड जो कोई भी क्वेरीज थी वो सब इन्होंने सॉल्व कर दी है और जिनका अभी तक केवाईसी नहीं हुआ है उन लोगों के लिए भी फिर से केवाईसी स्टार्ट हो रहा है। ठीक है दोस्तों, तो फटाफट से सबका केवाईसी हो जाएगा और इसका विड्रॉल भी बहुत ही जल्द ओपन होने वाला है। तो दो नई अपडेट आ चुकी है, refund about card payment of KYC. तो जिनकी पहले से केवाईसी हो चुकी है, डेबिट कार्ड से या क्रेडिट कार्ड से केवाईसी की थी, तो उनको ये लोग रिफंड कर देंगे। और इन्होंने यूएसडीटी यानी टेदर है उसको ऐड कर दिया है। ठीक है, तो ये नई अपडेट ले ले। उससे पहले दो दिन पहले मैंने आपके साथ एक वेबसाइट शेयर की थी, उसके बारे में भी एक डिटेल देख लो। दोस्तों, ये रोबोट वॉलेट करके एक वेबसाइट है जो मैंने आपके साथ शेयर की थी। यहाँ पर आप मिनिमम 0.1 यूएसडीटी को डिपॉजिट कर सकते हो और यहाँ से रोबोट था सिक्स वाला उसको गेन कर सकते हो और यहाँ पर माइनिंग फ्री में कर सकते हो। तो जो हम रोबोट को परचेज़ करते थे वो यहाँ पर शो होता था माई रोबोट वेयर हाउस में। तो ये वाला फ्री में मिलता था, ये एक्सपायर हो चुका है, एक दिन के लिए फ्री में मिलता था। अब ये सिक्स वाला रोबोट है तो यहाँ पर आपको रोज़ाना आना होगा और फिर ये एक्टिव लिखा है उस पर क्लिक करना होगा, तो आपकी रोज़ाना माइनिंग चालू रहेगी। जिस दिन आप यहाँ से एक्टिव करना भूल गए उस दिन की आपकी माइनिंग यहाँ पर ऐड नहीं होगी, तो इस बात को याद रख लेना। ठीक है दोस्तों, और एक दूसरी बात है कि यहाँ पर मिनिमम विड्रॉल है वो टेन यूएसडीटी का है, तो दस डॉलर हो जाएंगे तब आप यहाँ से विड्रॉल ले सकते हो। तो ये दो बातें थी जो आपको बतानी थी। तो चलो अब जो दो अपडेट आई है वो यहाँ से देख लेते हैं। ये सबसे पहले अपडेट है रिफंड अबाउट कार्ड पेमेंट। तो क्या कहा है शॉर्ट में समझ लो। इन्होंने जो कार्ड की कंपनी है उसके साथ बातचीत की, लेकिन कोई बात नहीं बन पाई। जो कार्ड की कंपनी है उन्होंने रिफ़ंड करने से मना कर दिया। तो इन्होंने ये कहा है कि सारा का सारा अमाउंट हमको दे दो, तो अब जो कार्ड की कंपनी है वो bcl की कोर टीम है उसको सारा अमाउंट दे देंगी। तो जिनकी केवाईसी हो चुकी है और जिन्होंने कार्ड से पेमेंट किया था उन सब का सारा फंड bcl की टीम है उसके पास आ जाएगा और वो लोग हमको रिफ़ंड करेंगी। तो जिनकी केवाईसी हो चुकी है, जिन्होंने पेमेंट कर दिया था, ये उनके लिए है। तो अब आपको फिर से यहाँ पर सिक्स डॉलर का पेमेंट करना होगा, तो वो यूएसडीटी में करना होगा, तो वो भी आगे मैं आपको बताने वाला हूँ। अब इसका जो शेड्यूल है वो भी देख लो। Refund of KYC card payment October ग्यारह से लेकर अक्टूबर सिक्सटीन तक पाँच दिन में हमको रिफ़ंड कर देंगे। Refund price amount excluding ten percent of credit card companies fee, ठीक है। और जो हमारा अमाउंट रहेगा उसका टेन परसेंट ये लोग कट करेंगे, क्योंकि जो कंपनी है जिसके जरिए हमने पेमेंट किया था उन्होंने टेन परसेंट की फ़ीस कट की है। Additional airdrop is carried out by calculating the amount according to the market price on the day of the BCL settlement. जिस दिन ये लोग हमको रिफंड करेंगे उस दिन के प्राइस के हिसाब से Bitcoin Legend के टोकन हमको मिल जाएंगे। अब केवाईसी का शेड्यूल क्या है वो भी देख लो। KYC payment added T R C twenty U S D T. तो ट्रॉन की ब्लॉकचेन पर रन करने वाला टेदर है उसका पेमेंट थर्टीन को इन्होंने ऐड कर दिया है। KYC development of other payment expect strip October sixteen.
तो जिनकी पहले से केवाईसी हो चुकी है, जिन्होंने पहले से यहाँ पर फ़ी डिपॉजिट कर दी है, उनकी अपडेट है वो सिक्सटीन अक्टूबर को लाएंगे। तब तक हमको वेट करना है। जो नए हैं वो केवाईसी कर सकते हैं, जिन्होंने पहले से केवाईसी की है उनको अभी कुछ भी नहीं करना है। हमारे लिए एक नई अपडेट आएगी, KYC app update and restart October seventeen. तो सत्रह अक्टूबर को ये लोग एक नई ऐप में अपडेट लाएंगे, ठीक है। तो तब हमको हमारे एप्लीकेशन है उसको अपडेट कर लेना होगा। अब इन्होंने पेमेंट के लिए टी आर सी ट्वेंटी यानी ट्रॉन का यू एस डी टी है उसको एक्टिव कर दिया है, तो वो भी देख लो। As announce last time K Y C U S D T has been updated on the website. तो वेबसाइट पर अपडेट हो चुका है। और जैसा कि बताया, जो लोग नए हैं वो लोग यहाँ पर डायरेक्ट केवाईसी कर सकते हैं। तो आपको पूरी केवाईसी करनी है और पेमेंट यूएसडीटी में करना है। ये टी आर सी ट्वेंटी यानी ट्रॉन के ब्लॉकचेन वाला यूएसडीटी यहाँ पर देना है, ठीक है। इस बात को याद रख लेना। और जो पुराने हैं जिन्होंने पहले से केवाईसी कर ली है तो उनको पूरी प्रोसेस यानी कि पूरी केवाईसी दोबारा से करने की ज़रूरत नहीं है। जब सत्रह अक्टूबर को इसकी एप्लीकेशन में अपडेट आएगी तब हम एप्लीकेशन को अपडेट कर लेंगे और केवाईसी वाले सेक्शन में जाएंगे और वहाँ पर सिक्स यूएसडीटी जो टी आर सी ट्वेंटी के होंगे उसको पे करना होगा, तो हमारी केवाईसी सक्सेस हो जाएगी, ठीक है। हमको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। तो अब इन्होंने एक बात बताई है, बहुत सारे हमारे दोस्त मुझे वैसे भी पूछते रहते हैं, जो हमारा टी आर सी ट्वेंटी का यू एस डी टी है वो एक वॉलेट से दूसरे वॉलेट में ट्रांसफ़र नहीं हो रहा। तो दोस्तों उसके लिए गैस फीस लगती है, ट्रॉन की गैस फीस लगती है। एक ट्रॉन या दो ट्रॉन आपके कट होते हैं। तो आपका जो टी आर एस का वॉलेट होता है वहाँ पर आपके ट्रॉन होने ज़रूरी है। अगर आपके पास ट्रॉन नहीं होंगे तो आपका जो यू एस डी टी का टेडर है वो एक वॉलेट से दूसरे वॉलेट में ट्रांसफ़र नहीं होगा, ठीक है। तो इस बात को याद रख लेना। इसी तरीके से बी यू एस डी है तो आपको बी यू एस डी ट्रांसफ़र करना होगा। आपके वॉलेट में बाइनेंस स्मार्ट चेन का जो अमाउंट होता है वो होना ज़रूरी होता है, ठीक है। तो इस बात को याद रख लेना। जो भी ब्लॉकचेन का नेटिव कॉइन होता है उसकी अपनी खुद की फ़ीस कट जाती है, लेकिन उस ब्लॉकचेन पर रन करने वाला कोई भी क्रिप्टो करेंसी हो उसके लिए उस ब्लॉकचेन में थोड़ा बहुत अमाउंट होना ज़रूरी होता है, क्योंकि उससे ट्रांजैक्शन फ़ी होती है वो कवर हो जाती है, ठीक है दोस्तों। तो ये दो अपडेट थी। और वैसे भी जो छः डॉलर की फ़ीस है वो हमको bcl के टोकन में इन्होंने रिटर्न करने को कहा था, तो अब हमारा सारा का सारा अमाउंट है वो bcl के टोकन में हमको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हमको थोड़ा ज़्यादा प्रॉफिट होने का चांस रहेगा, क्योंकि अभी bcl की प्राइस बहुत ही डीप में है, तो हमको अच्छे खासे टोकन मिल जाएंगे। और जब प्राइस थोड़ी अप होगी तो उसको उठाएंगे तब भी हमको थोड़ा ज़्यादा ही प्रॉफिट होगा, ठीक है दोस्तों। तो ये Bitcoin Legend की एक छोटी सी अपडेट थी जो आप तक पहुंचानी थी। तो ऐसी ही मज़ेदार वीडियोज़ के लिए चैनल के साथ जुड़े रहे और अच्छे से माइनिंग करते रहे। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए keep mining and keep earning.